हाई दोस्तों, गुड मॉर्निंग, आप सब कैसे हो, आसा करती हूँ, अच्छे ही होगे, तो आ गई हूँ आप लोग के लिए कुछ लाइन लेकर, कि लगन उनसे अपनी लगाए हुए हैं, जो मुद्दत से मन को चुराए हुए हैं, उठाएंगे हाथों में मुश्कों नक् जो नक्पर गोबर्धन उठाए हुए हैं, निकालूं भी उनको तो कैसे निकालूं, जो रग-रग के भीतर समाए हुए हैं, तो आप सब समझी गए होंगे, कि भवान के प्रतिये मेरी आराधना है, और आप सब को भी मैंने प्रस्तुत किया, तो आज का दिन बहुत-बहु कारी हो, और आए आगे चलते हैं, मिलते हैं, आ गई हूँ कीचन में, नास्ता बनाने, कर हैं, यह फजड़िया हूँ इसार हैं, तो इसे अट, आगे जिलते हैं, तो गभाषरावणिकी, तो आप रभी प्राः के बनान नाना है, जů बनाना हaratार हैं, तो आपuine को सास्ता प्रतों के घंगे, तो inconven corridor हैं ए트 हूँ करमों हैं, तो उर को मेस्ता हो व प्राठा बना रही हूं और बुदी बनाई हूं जिसको अभी सुखाना पढ़ रहा है आनी हुद्ट नमस्ते दोस्तों सभी छोटों को बहुत बहुत प्यार और आशिरवाद तो मेरा नास्ता आपके सामने हाजीर है चनी की घुगरी यह देखें भाप निकर लाये कितना और एक एक पराठा प्याज और यह तो जिंदा बाद तो आज मेरी प्यारी मुंफली को फुलाना भूल गई और यह रही मेरी करम चाए और गुड मॉर्निंग जी से मिल लीजे स्टार्ट एकदम तेजी में खाना यह देखिए अरे एकदम खाने में मगन है गुड मॉर्निंग देख लीजे गरंगरं खाना आज समझा देखिए चलिए मैं भी खिलातीं हो आप लोग को बिना इंतिजार किये तो यह पराठा और गुंगरी और उस पर एक प्याज रखके यह लीजिए खाकर स्वाद बताईए फटाफट मैं बताती हूं अच्छा बनाया हूं कि शादा साथा बहुत ज्यादा भूग नहीं बनाया है तो अच्छा है वह अच्छा पराठा भी बहुत अच्छा बना है अच्छा थीता नहीं हो रहा है अच्छा एक शीची कमें इसमें खल लगी है नीबू इस पर नीबू बहुत मस्ट होता है तो नीबू का कमी खला है और आप लोगों से क्या कोई कि लाइक शेयर कमेंट्स करना भूलिएगा नहीं यह बार बार कोऊंगी और जो लोग नया हैं मेरे ब्लॉक पर वो लोग सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करतें बेल आइकन पर क्लिक करने पर और का अप्सेन आता है तो और के ओप्सेन पर क्लिक कर लें उससे सारान मेरे वीडियो आपको आराम से मिलेंगे और चुछ वीडियो को आगे बढ़ा कि भी देखिये पूरा देख लीजिए तो इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद पहले से के लिए बाइ-बाइ-बाइ-वा